नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 23 जुलाई के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले सरना धार्मिक संहिता को लेकर के जो न्यूज आया है, काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है आपके लिए, उस पर हम चर्चा करेंगे। रूस और यूक्रेन के द्वारा अनाज निर्यात को लेकर के जो सौदा किया गया है, इस न्यूज को भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। रूसी राष्ट्रपति की जो हाल की ईरान यात्रा है उसको आधार बना करके जो न्यूज आया है, हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। और रुपए में जो लगातार गिरावट देखी जा रही है उसको लेकर के जो न्यूज आया है उसकी भी हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। और सबसे अंतिम में इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है being Sarna a fight to define tribal identity, और ये टॉपिक समान अध्ययन दो और समान अध्ययन एक सामाजिक मुद्दों से जुड़ा हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। यहाँ पर सरना धर्म को लेकर के चर्चा हो रही है। आप सभी जानते हैं 2020 में ही झारखंड की सरकार के द्वारा विधानसभा का एक विशेष सत्र बुलाया गया था, जहां पर यह प्रस्ताव पारित किया गया था कि केंद्र सरकार को जो सरना धर्म है, जिसका कि पालन आदिवासी समुदाय के द्वारा किया जाता है, उसे जो है 2021 की जो जनगणना है उसमें एक अलग कोड के रूप में शामिल किया जाए, यानी कि अलग धर्म के रूप में शामिल किया जाए। पिछले कई वर्षों से झारखंड और अन्य आदिवासी इलाकों में जो है इसको लेकर के मांगे बढ़ती जा रही हैं, आंदोलन हुए हैं, विरोध प्रदर्शन हुए हैं। और इस साल के शुरुआत में भी झारखंड के आदिवासी समूहों ने ये कहा था कि अगर सरना कोड को जो है जनगणना में शामिल नहीं किया जाता है तो वे जो है 2021 की जो जनगणना होगी उसका बहिष्कार कर देंगे। यहां पर वैसे आदिवासी ग्रुप जो सरना धर्म का पालन करते हैं उनके द्वारा ये कहा गया है कि चूंकि 2021 की जो जनगणना है उसमें जो धर्म का कॉलम है उसमें अन्य यानी कि जो अदर का विकल्प है उसको हटा दिया गया है, यानी कि जो सरना धर्म को मानने वाले अनुयायी हैं या तो वे इस कॉलम को छोड़ देंगे या फिर खुद को जो छह निर्दिष्ट धर्म हैं, मतलब कि हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, बौद्ध, जैन और सिख, उनमें से किसी एक का सदस्य उन्हें अपने आप को घोषित करना होगा, जिसका कि ये विरोध कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि ऐसा करने से जो उनकी एक अलग पहचान है वह जो है खत्म हो जाएगी। तो यहां पर मुख्यतः ये मांग उठाई जा रही है कि जो सरना धर्म है उसे भी जो है जनगणना में एक अलग धर्म के रूप में मान्यता मिलनी चाहिए।
अब सबसे बड़ी बात यह हो जाती है कि आखिर ये सरना धर्म है क्या। आपको ध्यान में रखना है कि झारखंड के बहुत सारे जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं वे जो है सरना धर्म का पालन करते हैं। सरना धर्म को मानने वाले जो लोग हैं वह प्रकृति की पूजा करते हैं, यानी कि जल, जंगल, जमीन के अनुयायी होती हैं। वे अपने वन क्षेत्रों की रक्षा करते हैं, अपने पहाड़ों की रक्षा करते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो सरना धर्म के मानने वाले लोग हैं वे जो हैं प्रकृति के पूजा करते हैं, उनके अनुयायी होते हैं। और झारखंड में जो आदिवासी समूह पाए जाते हैं उसमें से बहुत सारे जो आदिवासी समूह हैं वह जो है सरना धर्म का पालन करते हैं, उसको मानते हैं। आपको ध्यान में रखना है कि झारखंड में 32 आदिवासी समूह हैं, जिनमें से 8 ऐसे आदिवासी समूह हैं जिन्हें कि कमजोर जनजातीय समूह घोषित किया गया है। आपको यह भी ध्यान में रखना है कि इन आदिवासी समूहों में से अधिकतर जो आदिवासी समूह हैं वो या तो हिंदू धर्म का पालन करते हैं या फिर ईसाई धर्म का पालन करते हैं, क्योंकि कुछ आदिवासी जो हैं वह ईसाई धर्म में परिवर्तित हो गए हैं। और इसीलिए जो सरना धर्म को मानने वाले आदिवासी समूह हैं वे खास करके इस बात पर जोर देते हैं कि उनकी अलग धार्मिक पहचान के लिए जो है उन्हें एक अलग धर्म की संज्ञा मिलनी चाहिए, यानी कि सरना धर्म। यहां पर यह जानकारी दी गई है कि जो 2011 की जनगणना हुई थी उसमें पूरे देश में 50 लाख आदिवासियों ने जो है अपना धर्म सरना बताया था। हालांकि हमारे देश में सरना धर्म को लेकर के कोई भी अलग से कोड नहीं है, कानून नहीं है और इसी से जुड़ा हुआ पूरा का पूरा मांग है। अगर हम इस मुद्दे के ऊपर जो राजनीति है उसकी बात करें तो झारखंड में इस मुद्दे को लेकर के काफी बवाल हुआ है, काफी विरोध प्रदर्शन हुए हैं। और यहां पर यह कहा जाता है कि सरना धर्म का पालन करने वाले बहुत सारे जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं वे जो है ईसाई धर्म में परिवर्तित हो गए हैं, यानी कि उन्होंने ईसाई धर्म को अपना लिया है। आपको ध्यान में रखना है कि अगर हम झारखंड राज्य की बात करें तो झारखंड में 4% से अधिक ईसाई लोग रहते हैं, जिनमें से अधिकांश आदिवासी हैं, यानी कि बहुत सारे आदिवासियों ने जो है अपने धर्म को यहाँ पर बदला है और उन्होंने ईसाई धर्म को अपनाया है। अब यहाँ पर वो आदिवासी समुदाय जो कि सरना धर्म का पालन करते हैं उनका ये कहना है कि वैसे आदिवासी जिन्होंने अपना धर्मांतरण कर लिया है, यानी कि उन्होंने ईसाई धर्म को अपना लिया है, उन्हें जो है अल्पसंख्यक के रूप में आरक्षण भी मिलता है और इसके साथ साथ वे जो है अनुसूचित जनजातियों को जो लाभ दिए जाते हैं उसका भी लाभ उठाते हैं। और यहाँ पर इनका ये कहना है कि जो लाभ अनुसूचित जनजातियों को दिए जाते हैं वह सिर्फ और सिर्फ उन्हीं आदिवासियों को दिया जाना चाहिए जिन्होंने अपना धर्म परिवर्तित नहीं किया है। तो इसको लेकर के भी वहां पर पूरी राजनीति होती है, विरोध प्रदर्शन होते हैं। अगर हम ये बात करें कि आखिर राज्य सरकार का इस मुद्दे पर क्या कहना है, तो राज्य सरकार ने जो है एक पत्र लिखा था केंद्र सरकार को 2020 में ही। उसमें राज्य सरकार का ये कहना था कि अगर हम आदिवासियों की जनसंख्या देखें हमारे देश में तो वह 1931 में 38.3% थे, तो वह 1931 में 38.3% था। लेकिन अगर हम 2011 में जब आदिवासियों की जनसंख्या का मूल्यांकन करते हैं तो यह घट करके कितना हो गया है, 26.02। इसका मतलब है कि आज़ादी के बाद से लगातार जो है आदिवासियों की जनसंख्या घटती जा रही है। इसके बहुत सारे कारण हैं, लेकिन यहाँ पर झारखंड सरकार का यह कहना है कि इसमें से एक कारण यह भी है कि वैसे आदिवासी जो झारखंड राज्य से निकल करके दूसरे राज्यों में काम की तलाश में जाते हैं और जब वहां पर जनगणना होती है तो वहां पर ऐसे आदिवासियों को आदिवासी के रूप में रिकॉर्ड नहीं किया जाता, यानी कि अन्य राज्यों में जो है उन्हें आदिवासी के रूप में नहीं गिना जाता है, जिसके कारण भी आदिवासियों की जनसंख्या में कमी दिखाई देती है। और यहां पर इसी को देखते हुए राज्य सरकार का यह कहना है कि अगर हम सरना को अलग धर्म बना देते हैं, उसके लिए अलग कोड बनाते हैं, तो यहां पर जो आदिवासी समुदाय है, चाहे वह किसी भी राज्य में जाकर के काम करता हो, उन्हें जो है आदिवासी के रूप में ही गिना जाएगा, सरना धर्म को मानने वालों के रूप में ही गिना जाएगा। यानी कि अलग कोड बनने से आदिवासी आबादी की जो रिकॉर्डिंग है जनगणना में, वह जो है सुनिश्चित हो पाएगा। यहां पर यह भी कहा गया है कि अगर आदिवासियों की आबादी इसी तरीके से घटती रही तो जो संवैधानिक अधिकार आदिवासियों को दिए गए हैं उनके उत्थान के लिए उनका लाभ जो है आदिवासियों को नहीं मिल पाएगा। आप सभी जानते हैं कि पांचवी अनुसूची के तहत भी आदिवासियों को बहुत सारे अधिकार दिए गए हैं और यहाँ पर राज्य सरकार का ये कहना है कि जिस तरीके से आदिवासियों की जनसंख्या घट रही है, उससे जो है जो संवैधानिक अधिकार उनको दिए गए हैं उन तक उनकी पहुंच मुश्किल हो गई है। तो यहाँ पर बहुत सारे मुद्दे यहाँ पर जुड़े हुए हैं, खास करके ये मुद्दा कि आदिवासियों की पहचान जो है वह अलग होनी चाहिए और इसलिए झारखंड में सरना धर्म को जो है एक धर्म के रूप में मान्यता देने को लेकर के विरोध प्रदर्शन होता रहता है।
अब यहां पर यह बात समझना बहुत ही आवश्यक है कि आखिर अगर हम सरना को एक अलग धर्म के रूप में मान्यता दे देते हैं तो उससे क्या लाभ होगा। यहां पर यह कहा जा रहा है कि चूंकि जो आदिवासी समुदाय हैं वे अपनी भाषा और अपने इतिहास को लेकर के बहुत ही संवेदनशील होते हैं, वह जो है अपनी अलग पहचान को बनाए रखना चाहते हैं और इसीलिए अगर हम सरना धर्म को जो है एक अलग धर्म के रूप में मान्यता देते हैं तो जो आदिवासियों की भाषा है, उनका जो संस्कृति है, उनका जो इतिहास है, उसे सुरक्षित रखने में, उसे अलग पहचान देने में काफी मदद मिलेगा। यहां पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही गई है जिसको कि आपको ध्यान में रखना चाहिए। यहां पर यह कहा गया है कि 1871 से लेकर के 1851 तक हमारे जो आदिवासी हैं उनके लिए एक अलग कोड था। हालांकि 1961, 1962 के आसपास इसे बदल दिया गया था। और यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि जब आज पूरी दुनिया प्रदूषण को कम करने के लिए और पर्यावरण की रक्षा करने के लिए जूझ रही है, तो ऐसे समय में अगर हम एक सरना धर्म को धर्म की मान्यता देते हैं तो इससे फायदा ही होगा, क्योंकि मैंने आपको ये बतलाया है कि सरना धर्म को मानने वाले जो आदिवासी हैं वे जो हैं प्रकृति और पर्यावरण की रक्षा करते हैं, वे प्रकृति की पूजा करते हैं और इसीलिए वे अपने आसपास की प्रकृति को, जंगलों को, पहाड़ों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाते। तो यहां पर पर्यावरण के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो अगर हम सरना को एक धर्म की संज्ञा देते हैं तो इससे भी हमें लाभ ही होने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है खास करके झारखंड के आदिवासियों के लिए। वहां पर लगातार इस मुद्दे को लेकर के चर्चाएं होती रहती हैं, आदिवासियों के द्वारा विरोध प्रदर्शन होता रहता है और चुनाव में भी यह एक बहुत ही अहम मुद्दा बन जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, जो बातें मैंने आपको बताई हैं उसको आप लोग जरूर ध्यान सुनेंगे, जरूर इस न्यूज को पढ़ने का प्रयास करेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 11 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है Russia Ukraine seal grain export deal और ये टॉपिक समान अध्ययन दो, खाद्य सुरक्षा और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि यूक्रेन के युद्ध के शुरू होने के बाद से ये पहली बार है जब रूस और यूक्रेन ने जो है शुक्रवार को तुर्की और संयुक्त राष्ट्र के साथ अलग-अलग समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं, जिससे कि जो यूक्रेनी अनाज है लाखों टन की संख्या में उसके निर्यात होने का रास्ता साफ हो गया है। साथ ही जो रूस का अनाज जो कि निर्यात नहीं हो पा रहा था और उसके जो उर्वरक हैं उनके निर्यात का भी रास्ता इस समझौते से साफ हो गया है।
यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो एक गतिरोध उत्पन्न हो गया था रूसी और यूक्रेनी अनाज के निर्यात को लेकर के, जिससे कि दुनिया भर में जो है खाद्य सुरक्षा को लेकर के खतरा पैदा हो गया था। आप सभी जानते हैं कि पिछले दिनों लगातार यह देखने को मिला है कि पूरी दुनिया में जो है जो खाद्य वस्तुएं हैं उनकी कीमतें बढ़ी हैं, जिसमें कहीं ना कहीं रूस और यूक्रेन का जो युद्ध है वो बहुत बड़ा कारक है। यहां पर यह जानकारी दी गई है कि जो यूक्रेन है वह गेहूं, मक्का, सूरजमुखी के तेल का दुनिया के सबसे बड़े निर्यातक देशों में से एक है। लेकिन जब से रूस के द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण किया गया था और इसके बंदरगाहों पर जो है नौसैनिक नाकेबंदी की गई थी, उसके बाद से जो है यूक्रेन इन अनाजों का निर्यात नहीं कर पा रहा था। इसी तरीके से रूस भी जो है अपने अनाजों का निर्यात नहीं कर पा रहा था, उस पर जो है अनेकों तरह के प्रतिबंध लगाए गए हैं। वह जो है अपने उर्वरकों का निर्यात नहीं कर पा रहा था क्योंकि बहुत सारे जो है अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंध जो है उस पर लगाए गए हैं, जिससे कि इन वस्तुओं के दाम भी लगातार बढ़ते जा रहे थे। यहाँ पर यह बात जरूर बताया गया है कि यूरोप के रास्ते से जो है, मतलब कि सड़क का इस्तेमाल करके, रेल का इस्तेमाल करके कुछ अनाज जो है यूक्रेन के द्वारा निर्यात किया जा रहा था, लेकिन जितनी मांग है अनाजों की उससे अगर हम इसका मिलाप करते हैं तो ये काफी कम था। और इसीलिए पिछले पांच महीनों में जो है गेहूं, चावल, जौ इनके जो दाम हैं वो काफी बढ़े हैं। अब यहां पर इस बात की चर्चा की गई है कि आखिर ये जो समझौता है वह किस तरीके से लागू किया जाएगा। यहां पर यह कहा गया है कि वैसे जहाज जो अनाजों को लेकर के जाएंगे उन्हें जो है एक सुरक्षित मार्ग प्रदान किया जाएगा। और यहां पर तुर्की के अधिकारियों का यह कहना है कि इस्तांबुल में जो है एक नियंत्रण केंद्र की स्थापना की जाएगी और यहां पर यूएन और तुर्की जो है वे जो है इन जहाजों को जिसमें कि अनाज भरा होगा उन्हें जो है एस्कॉर्ट करेंगे। यहां पर इस बात का निरीक्षण किया जाएगा कि वे जहाज जो कि अनाजों को लेकर के जा रहे हैं उनका इस्तेमाल जो है हथियारों के निर्यात या फिर आयात में नहीं किया जाए। यानी कि इसकी पूरी जांच होगी कि जहाजों का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ अनाज को निर्यात करने में किया जा रहा है, उसकी सप्लाई में किया जा रहा है। यहां पर यह कहा गया है कि कोई भी रूसी जहाज जो है किसी भी ऐसे जहाज को एस्कॉर्ट नहीं करेगा जो कि अनाज लेकर के जा रहा होगा। यानी कि मुख्यतः ये काम जो है या तो तुर्की या फिर यूएन के द्वारा किया जाएगा।
यहां पर यह भी कहा गया है कि यूक्रेन के वैसे बंदरगाह जहां से जो है अनाजों का निर्यात किया जाएगा वहां पर कोई भी रूसी प्रतिनिधि मौजूद नहीं होगा। तो यहां पर इस तरह के समझौते किए गए हैं जिससे कि रास्ता यह साफ हुआ है कि रूस और यूक्रेन के वैसे जहाज जो कि अनाजों को लेकर के जा रहे हैं उन पर कोई हमला नहीं हो, उनका इस्तेमाल हथियारों को ले जाने में नहीं किया जाए, जिससे कि दुनिया में जो खास संकट उत्पन्न हुआ है उससे जो है हम सही तरीके से लड़ सकें, जो खाद्य वस्तुएं हैं उनके दाम कम किए जा सकें। जैसा कि मैंने कहा कि पिछले पांच महीनों में आपको देखने को यह मिलेगा कि जो खाद्य पदार्थों के दाम हैं वह लगातार बढ़ते रहे हैं। इस पर हमने काफी चर्चाएं की हैं और यहाँ पर दुनिया भर के देशों ने जो है इस समझौते का समर्थन किया है। उनका ये कहना है कि यूक्रेन और रूस के जो अनाज हैं जिसकी जरूरत गरीब देशों को और विकासशील देशों को सबसे ज्यादा है, निर्यात बढ़ाने से जो है क्या होगा, उनके जीवन की रक्षा हो पाएगी। लाखों परिवार जो हैं वह भोजन के लिए संघर्ष कर रहे हैं, उन्हें फायदा होगा। जैसे यहाँ पर डेटा दिया गया है कि पिछले छह महीनों में सूडान में जो है भोजन की जो कीमतें हैं वह लगभग 187% बढ़ी हैं, सीरिया में 86% तक बढ़ गई हैं और यमन में ये कम से कम 60% तक बढ़ गई हैं। और ये सभी गरीब देश हैं जहां की जनता पहले से ही भुखमरी का शिकार है। और यहां पर अगर रूस और यूक्रेन के अनाजों के निर्यात का रास्ता साफ होता है तो इन देशों के तरह ही अनेक देशों को जो है यहाँ पर फायदा होने वाला है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, खास करके अंतर्राष्ट्रीय संबंध और फूड सिक्योरिटी को लेकर के। पिछले दिनों हमने फूड सिक्योरिटी को लेकर के काफ़ी चर्चाएं की हैं कि किस तरीके से जो है दुनिया में अनाज की कमी हुई है, महंगाई बढ़ा है, तो उसको देखते हुए यह जो समझौता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सिक्स पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है यूनियन ऑफ द सैंक्शन और ये टॉपिक समान अध्ययन दो अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर चर्चा की जा रही है रूसी राष्ट्रपति के ईरान दौरे की। जैसा कि इसके शीर्षक से भी आप समझ सकते हैं, शीर्षक क्या है, यूनियन ऑफ द सैंक्शन, यानी कि जो प्रतिबंधों का दबाव है ईरान के ऊपर और रूस के ऊपर, उसने कहीं ना कहीं इन दोनों देशों को जो है नजदीक लाने में बहुत ही बड़ी भूमिका अदा की है। आपको ध्यान में रखना है कि रूस के राष्ट्रपति जो व्लादिमीर पुतिन हैं वे जो है अपनी अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के क्रम में ईरान पहुंचे हैं और यहां पर यह कहा जा रहा है कि रूस के द्वारा जो यूक्रेन पर हमला किया गया था 24 फरवरी को, उसके बाद यह रूसी राष्ट्रपति की पूर्व सोवियत क्षेत्र के बाहर पहली यात्रा है और यहां पर उन्होंने यात्रा के लिए ईरान को चुना है।
जो इस बात पर जोर देता है कि कैसे यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा जो सैंक्शन लगाए गए हैं इन दोनों देशों पर, आप सभी जानते हैं कि ईरान पर भी पश्चिमी देशों के द्वारा, अमेरिका के द्वारा प्रतिबंध लगाए गए हैं। यूक्रेन युद्ध के कारण रूस पर भी पश्चिमी देशों ने, अमेरिका ने बहुत सारे प्रतिबंध लगाए हैं और कहीं ना कहीं इन प्रतिबंधों के कारण ही रूस और ईरान अपने आप को पूरी दुनिया में अलग-थलग पड़ने से बचाने के लिए अपने संबंधों को मजबूत कर रहे हैं। तो यही इस एडिटोरियल का मेन थीम है। यहां पर यह कहा गया है कि रूस और ईरान दोनों देशों के अधिकारियों के द्वारा हाल के दिनों में यह साफ-साफ कहा गया है कि इन प्रतिबंधों ने उन्हें और करीब ला दिया है। हालांकि आपको यह भी ध्यान में रखना है कि रूस और ईरान पहले से ही एक रणनीतिक साझेदार हैं। जैसे कि आपने सीरिया में देखा होगा, वहां पर जो है रूस के द्वारा जो है ईरान का समर्थन किया जाता है, लेकिन दोनों देशों के रिश्तों में कभी-कभी खटास भी देखने को मिलती है। खास करके ईरान इस बात से नाराज रहता है कि रूस जो है इन दोनों के रिलेशन में जो है बिग ब्रदर की भूमिका में है। हालांकि जो रूस और यूक्रेन का वॉर हुआ है, युद्ध हुआ है, उसके कारण बहुत सारे जो स्थितियां हैं वह बदली हैं। अब यहां पर रूस को जो है ईरान की ज्यादा आवश्यकता है और इसीलिए यहां पर यह कहा जा रहा है कि रूसी राष्ट्रपति के ईरान में उतरने से कुछ घंटे पहले ही दोनों देशों ने जो है लगभग 40 बिलियन डॉलर के ऊर्जा समझौते के एक ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, जहां पर रूस की जो कंपनी है गाज़प्रोम, वह जो है ऊर्जा क्षेत्रों के विकास और एलएनजी परियोजनाओं में और पाइपलाइनों के निर्माण में जो है राष्ट्रीय ईरानी तेल कंपनी के साथ मिलकर के काम करेगा। तो यहां पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि रूस के द्वारा जो है ऊर्जा क्षेत्र में भी ईरान की हेल्प करने का जो है दावा किया जा रहा है, प्रतिबद्धता दिखाई जा रही है। यहां पर अमेरिका ने जो है इस यात्रा के दौरान ही यह दावा किया था कि रूस ने जो है यूक्रेन में तैनात करने के लिए ईरान से जो है कई सशस्त्र ड्रोन भी मांगे हैं। यानी कि रूस चाहता है कि जो ईरान के सशस्त्र ड्रोन हैं, ईरान जो है उसको रूस को सप्लाई करे, जिसका इस्तेमाल वह यूक्रेन में करेगा। पहले से भी रूस जो है यूक्रेन में इनका इस्तेमाल कर रहा है। आपको ध्यान में रखना है कि रूस जो है, जो प्रतिबंध लगाए गए हैं उसके ऊपर, उससे काफी त्रस्त है और जिस तरीके से युद्ध जो है काफी लंबा खिंचता चला जा रहा है उससे परेशान है। और इसी को देखते हुए पूरे के पूरे पश्चिम एशिया में जो है अपना जो है प्रभाव उसको मजबूत करने के लिए रूस को जो है ईरान की जरूरत है।
और इसीलिए रूस ने जो है ईरान के साथ आर्थिक, रक्षा और रणनीतिक साझेदारी को और गहरा करने का प्रयास किया है और उसके साथ मिलकर के एक गठबंधन बना रहा है। ईरान को भी रूस की आवश्यकता है, क्योंकि जिस तरीके से परमाणु समझौते को लेकर के 2018 में अमेरिका के साथ उसका जो बातचीत है वो बंद हुआ, उसके बाद से ईरान ने जो है अपनी स्थिति मजबूत करने के लिए जो है चीन और रूस के साथ अपने संबंधों को बढ़ाना शुरू कर दिया था। तो यहां पर दोनों देशों को जो है एक दूसरे की आवश्यकता है और इसीलिए यहां पर देखने को यह मिल रहा है कि रूस और ईरान दोनों जो है एक दूसरे के साथ अपने सभी संबंधों को, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो रक्षा के क्षेत्र में हो या फिर रणनीतिक साझेदारी हो, उनको जो है बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं। यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि ईरान में जब रूसी राष्ट्रपति वहां पर मौजूद थे तो उनकी जो मुलाकात है वह तुर्की के राष्ट्रपति के साथ भी हुई है, जहां पर उन्होंने सीरिया के गृह युद्ध को लेकर के तुर्की के राष्ट्रपति के साथ चर्चा की है। और मैंने अभी आपको पढ़ाया कि यहाँ पर रूस और यूक्रेन के बीच में जो है एक समझौता भी हुआ है, जिसमें कि यूक्रेन के बंदरगाहों से जो अनाज का निर्यात है उसकी अनुमति यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ईरान, रूस और तुर्की के राष्ट्रपति की मुलाकात हुई है यहाँ पर, जो इस बात का संकेत है कि किस तरीके से जो भू राजनीति है, जो जियोपॉलिटिक्स है इस क्षेत्र में, वह काफी कॉम्प्लेक्स है। तो जो पश्चिम एशिया में जियोपॉलिटिक्स है वह दिन प्रतिदिन काफी जटिल होता जा रहा है, क्योंकि आप सभी जानते होंगे कि तुर्की ने जो है यूक्रेन पर रूसी आक्रमण का विरोध किया था। तुर्की जो है नाटो का सदस्य देश है, उसने युद्ध की निंदा की थी और तुर्की ने जो है यूक्रेन को अपने ड्रोन की आपूर्ति भी की है। लेकिन जब पश्चिमी देशों ने रूस पर प्रतिबंध लगाया तो यहां पर तुर्की ने इसका भी विरोध किया। यानी कि तुर्की जो है मॉस्को के ऊपर जो प्रतिबंध लगाए गए हैं उसमें शामिल नहीं है। तो इसी बात से आप समझ सकते हैं कि एक तरफ तो तुर्की यूक्रेन को ड्रोन की भी सप्लाई करता है, वह रूस के द्वारा जो आक्रमण किया गया है उसकी निंदा भी करता है, लेकिन वह मॉस्को पर यानी कि रूस पर जो है कोई प्रतिबंध लगाने से इनकार भी कर देता है। यानी कि यहां पर तुर्की और रूस को जो है सीरिया में अपने हितों की रक्षा के लिए एक दूसरे की आवश्यकता है। तो आप देख सकते हैं कि जो पश्चिम एशिया है उसमें जो जियोपॉलिटिक्स है वो काफी कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है और इस सभी बातों को जो है यहाँ पर एडिटोरियल में उठाने का प्रयास किया गया है। एक तरफ जो अमेरिका है वह अपना जो प्रभाव है पश्चिम एशिया में बढ़ाने के लिए सऊदी अरब और इजराइल जैसे देशों का उपयोग कर रहा है। उसी तरीके से यहाँ पर देखा जाए तो रूस जो है वह ईरान के माध्यम से, तुर्की के माध्यम से जो है क्या कर रहा है, इस क्षेत्र में अपना प्रभुत्व बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। तो आने वाले दिनों में इस क्षेत्र का जो जियोपॉलिटिक्स है वो काफी और कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, जिसको लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सिक्स पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है despite pressure the rupee's remarkable resilience, और ये टॉपिक समान अध्ययन तीन आर्थिक विकास से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले दिनों हमने देखा कि लगातार जो है रुपया वह डॉलर के मुकाबले कमजोर होता जा रहा है। इस मुद्दे पर हमने काफी चर्चाएं की हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अमेरिकी डॉलर के मुकाबले रुपया जो है वह काफी कमजोर हुआ है। इस वर्ष के शुरुआत से यह देखने को मिला है कि रुपया जो है वह डॉलर के मुकाबले काफी कमजोर होता जा रहा है और जो उसमें टोटल जो गिरावट है वो लगभग सेवन परसेंट का आंका गया है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जिस तरीके से सरकार का जो बढ़ता चालू खाता घाटा है और जिस तरीके से जो छोटे विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक हैं वे लगातार जो है देश को छोड़ करके जा रहे हैं, अपने इन्वेस्टमेंट को निकाल रहे हैं, उससे रुपए पर जो है और दबाव बढ़ा है। आप सभी जानते हैं कि यूएसए में जिस तरीके से महंगाई बढ़ी है, यहाँ पर आप सभी जानते होंगे कि जून 2022 में वहां पर जो महंगाई की दर थी वह 9.1% थी, जो कि काफी ज्यादा है पिछले वर्षों में अगर हम कंपेयर करें तो। तो यहाँ पर इसको देखते हुए अमेरिका का जो फेडरल रिजर्व है उसने जो है अपनी मौद्रिक नीति में काफी बदलाव किए हैं। वह लगातार जो है अपने यहाँ जो इंटरेस्ट रेट है उसे बढ़ाता जा रहा है अपने यहाँ पर महंगाई को कम करने के लिए। और यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि अभी भी यूएस में जो महंगाई की दर है वो काफी ज्यादा है। इसको देखते हुए जो फेडरल रिजर्व है वहां का वो जो है ब्याज दरों में जो वृद्धि है उसको जारी रखेगा। अब यहाँ पर इसका परिणाम ये हुआ है कि जो छोटे पोर्टफोलियो निवेशक हुआ करते थे वे जो है भारत जैसे देशों से अपना पैसा निकाल करके, अपना निवेश निकाल करके फिर से अमेरिका में निवेश कर रहे हैं, ताकि वहां पर उन्हें अच्छा रिटर्न भी मिलेगा और उनका जो पूंजी है वो भी बचा रहेगा। यहां पर यह कहा गया है कि अक्टूबर 2021 के बाद से भारत में लगभग जो विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक हैं उन्होंने जो है लगभग 30 बिलियन से ज्यादा का जो है निवेश बाहर निकाला है, जिससे कि जो रुपए पर जो दबाव है वो काफी बढ़ गया है। ये सारी बातों पर हमने पहले भी चर्चा की है। इसके अलावा यहां पर यह भी कहा गया है कि जिस तरीके से जो कच्चे तेल की दाम है वह अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में काफी बढ़े, इसके कारण भी जो आयात बिल है भारत का वो काफी बढ़ा है, जिससे कि जो हमारा विदेशी मुद्रा भंडार है वो भी प्रभावित हुआ है। अब यहां पर इस बात की चर्चा की गई है कि जिस तरीके से रुपया कमजोर हुआ है उसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो आप सभी जानते हैं कि जब रुपया कमजोर होता है डॉलर के मुकाबले तो हो सकता है कि जो हमारे निर्यातक हैं उन्हें कुछ फायदा हो, लेकिन यहां पर यह कहा जा रहा है कि ट्रेंड ये है पूरी दुनिया में कि सारे दुनिया की जो करेंसी है वह लगातार डॉलर के मुकाबले कमजोर है, हो रही है। यानी कि भारत के निर्यातकों को फायदा होता इससे, लेकिन जो भारत के जो प्रतिस्पर्धी देश हैं जैसे बांग्लादेश है, साउथ कोरिया है, जापान है, उसे भी जो है इसका फायदा हो रहा है। यानी कि यहां पर जिस तरीके से डॉलर के मुकाबले रुपया कमजोर हो रहा था उसका फायदा हमें निर्यात में हो सकता था, लेकिन उसका फायदा हमें निर्यात में नहीं हुआ है। दूसरा कि जो वैश्विक स्तर पर डिमांड की भी काफी कमी है, जिससे कि निर्यात को जो है फायदा यहां पर नहीं हो पाया है। इसके बदले में जो हमारा आयात है वो काफी बढ़ गया है, उसका जो बिल है वो काफी बढ़ गया है। आप सभी जानते हैं कि हम बाहर से कोयला, तेल, खाद्य तेल, सोना, इन्हें जो है आयात करते हैं, और चूंकि रुपया जो है डॉलर के मुकाबले कमजोर हुआ है, इसीलिए जो आयात बिल है वो यहाँ पर बढ़ता जा रहा है, जिससे कि हमारे देश में इन सभी चीजों के दाम जो है बेतहाशा बढ़े हैं। यहाँ पर हमारा जो विदेशी मुद्रा भंडार है उसमें भी थोड़ी बहुत कमी हुई है। और यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि अगर लगातार रुपया इसी तरीके से डॉलर के मुकाबले कमजोर रहता है तो जो विदेशी निवेशक जो भारत में निवेश करना चाहते थे वो भी क्या होंगे, हतोत्साहित होंगे और भारत में निवेश नहीं करेंगे। तो ये असर हो सकता है किसका? तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि रुपए के कमजोर होने का क्या असर जो है भारत पर पड़ सकता है। अब यहां पर आरबीआई के द्वारा जो उपाय किए गए हैं उसको लेकर के चर्चा किया गया है और कहा गया है कि आरबीआई ने जो है कुछ यहां पर कदम उठाए हैं ताकि वह जो है रुपए की गिरावट को यहां पर संभाल सके। तो यहां पर आरबीआई के द्वारा विदेशी मुद्रा भंडार में जो है हस्तक्षेप किया गया है, हमेशा आरबीआई ये करता है। और इसके अलावा जो है जिस तरीके से जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं वो देश छोड़ करके अमेरिका में जाकर के अपना इन्वेस्टमेंट लेकर के जा रहे हैं, उन्हें आकर्षित करने के लिए भी यहाँ पर आरबीआई के द्वारा कुछ उपाय किए गए हैं। तो यहाँ पर वे प्रयास जो आरबीआई के द्वारा किए गए हैं उसकी चर्चा की गई है। तो इन सभी बातों की यहाँ पर चर्चा की गई है जिसको कि आपको ध्यान से पढ़ लेना है। आइए अब इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, सरना धर्म क्या है? झारखंड सरना आदिवासियों के लिए अलग धार्मिक कोड क्यों चाहता है? इस बात पर आपको चर्चा करनी है। तो मैंने आपको समझाया है कि आखिर ये सरना धर्म क्या है, उसका आप यहाँ पर उल्लेख करें। और आदिवासियों जुड़े हुए जो मुद्दे हैं, जिस तरीके से उनकी जनसंख्या कम हो रही है, उन्हें या तो हिंदू या फिर ईसाई समझा जाता है।
इसको लेकर के यहां पर जो आशंकाएं आदिवासियों के द्वारा जताई जा रही हैं उस बात की आपको यहां पर चर्चा करना है। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, पश्चिम एशिया में रूस अपने प्रभाव का विस्तार करने के लिए ईरान पर दांव लगा रहा है। रूसी राष्ट्रपति के ईरान यात्रा के संदर्भ में इस कथन पर चर्चा करें। तो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पर जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं रूस और ईरान को लेकर के कि किस तरीके से रूस और ईरान जो है प्रतिबंधों की वजह से एक दूसरे के नजदीक आए हैं, उन्होंने अपने रिश्तों को बढ़ाया है और जिस तरीके से पश्चिम एशिया में जो है जियोपॉलिटिक्स वो काफी कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है, उन सभी बातों की आपको यहाँ पर चर्चा करनी है। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का ये समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, उनको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे, सारी बातों को नोट कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।